नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और अपने इस वीडियो में बात करेंगे पैरामेडिकल के क्षेत्र में निकली हुई परमानेंट गवर्नमेंट बड़ी वैकेंसी के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट से एंड तक जरूर देखें ताकि आपसे कोई भी डिटेल्स है वो मिस ना हो। और वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताएं। और इस Notification की जो PDF है वो आप Telegram चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। दोनों के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। तो ये देख सकते हैं आगे राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान झालाना संस्थान क्षेत्रीय जयपुर के द्वारा जारी, यानी सिफू जयपुर के द्वारा ये Notification जारी हुआ है। ये आज की तारीख में ये जारी हुआ है, देख सकते हैं तेईस पाँच दो हज़ार तेईस इसके Notification नंबर है। तो देख सकते हैं सहायक radiographer भर्ती 2023 ये संक्षिप्त विज्ञप्ति भी जारी हुई है। जो इसकी विस्तृत विज्ञप्ति जारी होगी वो इकतीस पाँच को जारी होगी, तो उसमें आपको डिटेल्स हम बता देंगे। एक बार इतना देखो कि वैकेंसी जारी हो चुकी है। तो देख सकते हैं राज्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण संस्थान सिफू जयपुर द्वारा चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग राजस्थान के लिए सहायक radiographer के रिक्त पदों को भरे जाने हेतु राजस्थान चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधीनस्थ सेवा नियम 1965 यानी उन्नीस सौ पैंसठ में उल्लेखित योग्यताधारी अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। यह पद स्थायी जिनकी संख्या विवरण निम्नानुसार है। देखो इसमें सबसे बड़ी बात यह रहती है कि आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं नहीं कर सकते, तो उसकी कुछ कंडीशंस हैं। वो इसकी जब इकतीस पाँच को विस्तृत विज्ञप्ति जारी होगी उस समय हम चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि अभी हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये पहले भर्ती निकली थी, बाद में इसको रद्द कर दिया गया था। तो इसमें कुछ चेंज भी हो सकते हैं। जैसे ही विस्तृत विज्ञप्ति जारी होगी तो हम आपको बता देंगे कि इसमें ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं या फिर राजस्थान के कैंडिडेट से अप्लाई कर सकते हैं। पदों की बात करें तो सहायक radiographer के पद है एक हज़ार सड़सठ पद, ये परमानेंट गवर्नमेंट वैकेंसी है। तो उक्त विज्ञापित पदों में कमी, वृद्धि अथवा विज्ञप्ति को निरस्त किए जाने हेतु विभाग सिफू स्वतंत्र होगा। विस्तृत विज्ञप्ति एवं आवेदन हेतु ऑनलाइन लिंक विभाग की website W W dot Sifu Rajasthan dot com एवं W W dot Raj Swasthya dot N I C dot in पर दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार तेईस अपराह्न चार बजे से दिनांक तीस छः दो हज़ार तेईस मध्य रात्रि बारह बजे तक उपलब्ध रहेगा। अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करने से पूर्व विस्तृत विज्ञप्ति का सावधानीपूर्वक अध्ययन करने के पश्चात उसमें उल्लेखित दिशा निर्देशों के अनुरूप स्वयं की पात्रता सुनिश्चित करने के पश्चात ही आवेदन करें। पात्रता के संबंध में विभाग का निर्णय अंतिम होगा। भर्ती के संबंध में समय समय पर जारी की जाने वाली सूचनाओं, दिशा निर्देशों के लिए वेबसाइट ये सिफू राजस्थान डॉट कॉम एवं राज स्वास्थ्य dot N I C dot in का नियमित रूप से अवलोकन करते रहें। तो ये काफ़ी बढ़िया वैकेंसी एक हज़ार सड़सठ पद हैं और इसमें कौन अप्लाई कर सकता है, एज लिमिट क्या रहेगी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, वो सभी जो इस जिसकी विस्तृत विज्ञप्ति जैसी जारी होगी इकतीस पाँच को तो हम आपको डिटेल से बता देंगे। एक बार इतना ही देखो, परमानेंट गवर्नमेंट वैकेंसी निकली एक हज़ार सड़सठ पद हैं।
तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मिलेंगे अपने फिर से एक नई जानकारी, एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।